नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel my selection for boys में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो के अंदर टेन इंपॉर्टेंट जीके और जीएस से रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में। ये सारे के सारे वो क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जामिनेशन में आ चुके हैं या और इनके एग्जामिनेशन में पूछने की संभावना भी बहुत ज़्यादा है। आपके लिए ये क्वेश्चंस इंटरव्यू के अंदर IAS के इंटरव्यू में खासकर पूछे जाते हैं, ताकि नेगेटिव बेस में जब हम इनका आंसर देते हैं तो हम वहाँ पर फेल हो जाते हैं। तो दोस्तों इसी प्रकार के क्वेश्चंस के लिए आप इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। मैं इस वीडियो के अंदर जीके और जीएस से रिलेटेड टेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करूंगा। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप सबसे पहले मेरी वीडियोस को देख सकें। मैं इसी प्रकार की वीडियोस पर डे लाता रहता हूँ। आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप चैनल पर अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं, जिससे कि अधिक से अधिक लोग यहाँ पर जुड़ सकें और मैं इसी प्रकार की वीडियोस आपके लिए लाता रहूँ। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को। मैं आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिखाई दे रहा है, शादी के लिए पत्नी की उम्र पति से छोटी होना क्यों ज़रूरी है? मैंने ये भी लिखा है कि 99% लोग फेल हैं इसमें। तो दोस्तों 99% लोगों को इसका आंसर नहीं पता होता। अगर आपको इस क्वेश्चन का आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। मैं इस वीडियो के अंदर आपको इस क्वेश्चन का आंसर बताने वाला हूँ। तो दोस्तों आइए स्टार्ट करते हैं। कमेंट बॉक्स में ये भी लिखिएगा कि आपका आंसर सही है या गलत है। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं अपनी इस वीडियो को पहले क्वेश्चन के साथ। तो first question on your screen now. कोई भी दवाई लेने के तुरंत बाद किस फल को खाने से मनुष्य की मृत्यु हो सकती है? कोई भी दवाई लेने के तुरंत बाद किस फल को खाने से मनुष्य की मृत्यु हो सकती है? तो इसका राइट आंसर है आपके सामने ये रहा, अंगूर। किसी भी दवाई को खाने के जस्ट बाद अंगूर नहीं खाना चाहिए। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत पानी कम होने पर मनुष्य की मृत्यु हो जाती है? Please subscribe. मनुष्य के शरीर में कितना प्रतिशत पानी कम होने पर मनुष्य की मृत्यु हो जाती है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, दस प्रतिशत पानी कम होने पर मनुष्य की मृत्यु हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनुष्य को ज़्यादा जोर से छींकने पर शरीर का कौन सा हड्डी टूट सकता है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, पसली की हड्डी को। नेक्स्ट, किस देश में सबसे कम फांसी की सज़ा दी जाती है? किस देश को किस देश में सबसे कम फांसी की सज़ा दी जाती है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, भारत देश में। नेक्स्ट, किस देश में एक भी गाय नहीं है? Please subscribe and share. किस देश में एक भी गाय नहीं है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, सीरिया देश में। सीरिया देश में एक भी गाय नहीं है। Next question on your screen now. एक मनुष्य के शरीर में कितने शक्कर होता है जिससे कि कितना कप चाय मीठा हो सकता है? एक मनुष्य के शरीर में कितना शक्कर होता है जिससे कि कितना कप चाय मीठा हो सकता है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, दस कप चाय मीठा हो सकता है। नेक्स्ट, नवजात शिशु कितने रंग को देख सकता है? नवजात शिशु कितने रंग को देख सकता है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, दो रंग को, काला और सफ़ेद को देख सकता है। नेक्स्ट, किस देश के सभी जिलों में सभी कैदियों को फ्री में इंटरनेट की सुविधा दी जाती है? किस देश के सभी जिलों में सभी कैदियों को फ्री में इंटरनेट की सुविधा दी जाती है? प्लीज़ सब्सक्राइब एंड शेयर। तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, नॉर्वे देश के सभी कैदियों का। नेक्स्ट, किस सब्जी का जूस पीने से लंबाई बढ़ती है? किस सब्जी का जूस पीने से लंबाई बढ़ती है? तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने, पालक और शलगम का जूस पीने से। नेक्स्ट, शादी के लिए पत्नी की उम्र पति से छोट छोटी होना क्यों ज़रूरी है? यही क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर दिख रहा था। मैं आपको इस क्वेश्चन का आंसर देने वाला हूँ। आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा जो आपने आंसर दिया है कमेंट बॉक्स में, क्या हुआ सही है या गलत है। अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके और आप मेरी वीडियोज़ का सबसे पहले देख सकें। तो इसका राइट आंसर ये रहा आपके सामने। तो मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपके लिए। जब भी हमारे परिवार वाले हमारी शादी के लिए लड़की सेलेक्ट करते हैं तो सबसे पहले वह लड़की को उम्र पूछते हैं, क्योंकि हमारे समाज में पति पत्नी से बड़ा होना बेहद ज़रूरी होता है। और जब बात की जाती है कि अरेंज मैरिज की, तो घर वाले इस बात को अच्छे से ख्याल रखते हैं कि बहू हमारे बेटे से छोटी ही हो। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है ऐसा क्यों होता है? क्या यह ज़रूरी है? क्या है इसके पीछे का राज? आज हम आपको बताएंगे क्या है इसके पीछे कोई धार्मिक पहलू भी है। दरअसल लोगों का मानना है कि पति की उम्र पत्नी से बड़ी होना ज़रूरी है ताकि इस लायक बन सके कि अपने घर परिवार और पत्नी के लिए आमदनी ला सके। वैज्ञानिकों का मानना है कि लड़की और लड़के और लड़की की मैच्योरिटी लड़की की मैच्योरिटी के स्तर में काफ़ी फ़र्क होता है। लड़की लड़कों से ज़्यादा जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, उन्हें समय नहीं लगता, जबकि लड़कों को भावनात्मक रूप से मैच्योर होने में समय लगता है। उनके बीच का अंतर तीन से चार साल का होता है। दरअसल विशेषज्ञों का ऐसा मानना है कि यदि एक ही उम्र के लड़का और लड़की की शादी की जाए तो उनमें आपसी समझ नहीं आती।
लेकिन यदि उम्र का अंतर होता है तो दोनों एक दूसरे की बात को अच्छी तरह से समझ पाते हैं। यही एक सफल शादी की निशानी भी मानी जाती है। खुद से ज़्यादा उम्र वाला हमसफ़र होने से जिम्मेदारियों का एहसास जल्दी होने लगता है। अगर दोनों एक ही उम्र के होंगे तो उन्हें अनुभव की कमी के साथ ही कई परेशानियों का सामना भी करना पड़ता है। तो दोस्तों ये था इस क्वेश्चन का आंसर। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो अपने दोस्तों के साथ फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर और व्हाट्सअप के स्टडी चैनल पर आप इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि अधिक से अधिक लोग यहाँ पर जुड़ सकें। अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you, thank you for watching this video. जय हिंद, जय भारत। Please take care.